जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे यानी कि कार्मिक विभाग रायपुर मंडल की ओर से एक नोटिस आया है, जिसमें दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे से अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर आया है। ठीक है, इसके अंतर्गत आप दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रायपुर मंडल और वैगन रिपेयर शॉप रायपुर में अप्रेंटिस के लिए आपकी वैकेंसी निकाली गई है। ठीक है, ये नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी। तो तो अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप दो चार से, जिसके आवेदन जो हैं दो अप्रैल से स्टार्ट हो चुके हैं, आप एक मई 2024 तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन इस वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो। ठीक है, इसमें अलग अलग ट्रेड की वैकेंसी देखिए, जैसे वेल्डर की वैकेंसी एक सौ इकसठ, टर्नर की चौवन, फिटर की 207, इलेक्ट्रीशियन की 212, स्टेनोग्राफर अंग्रेज़ी का 15, स्टेनोग्राफर हिंदी का 8 पद, कोपा का आपका 10 पद, हेल्थ एंड सैनिटरी इंस्पेक्टर का आपका 25 वैकेंसी, मशीनिस्ट का आपका 15, मैकेनिक डीजल का इक्यासी, mechanic refrigerator and air conditioner के 21, ऑटो मैकेनिक मतलब mechanic auto electrical and electronics के 35, यानी 844 पद किसमें है? डीआरएम ऑफिस रायपुर मंडल में। ठीक है, इसके अलावा जो और वैकेंसी है ये वैगन रिपेयर शॉप रायपुर में, फिटर के आपके 110, वेल्डर के 110, आपका मशीनिस्ट के 15, टर्नर के आपके 14, इलेक्ट्रीशियन के 14, कोपा के 4, स्टेनोग्राफर अंग्रेजी और हिंदी के एक एक पद पर वैकेंसी निकाली गई है। ठीक है, हम बात करें इसमें अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो आपका दसवीं पास होना चाहिए आपको, और आपके पास संबंधित ट्रेड में आईटीआई परीक्षा भी आपने पास की हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन दसवीं में ना आपका परसेंट पचास परसेंट कम से कम होना चाहिए फॉर्म भरने के लिए। ठीक है, हम बात करते हैं आयु सीमा की, तो आपकी उम्र पंद्रह साल से चौबीस साल के बीच में होनी चाहिए यूआर और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोगों की।
ठीक है, और एस सी एस टी को पाँच साल की छूट मिलती है, ओबीसी वालों को तीन साल की छूट मिलती है, और दिव्यांग और भूतपूर्व जो सैनिक हैं उनको दस साल की यहाँ पर छूट मिल जाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप यू आर और ई डब्ल्यू एस वाले हैं तो आपकी उम्र इसके बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ आना चाहिए दो चार दो हज़ार दो हज़ार से दो चार दो हज़ार नौ के बीच में। इसी प्रकार आप देख सकते हैं इनके बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है, एस सी एस टी वाले देख लें, अन्य पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग और भूतपूर्व सैनिक, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ इनके बीच में आता है तो आप एलिजिबल हैं, अन्यथा आप एलिजिबल नहीं हैं। ठीक है, हम बात करें तो आपको जो ट्रेनिंग दी जाएगी एक साल का आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा और उसमें आपको स्टाइपेंड मिलेगा। ठीक है, अगर हम बात करें चयन प्रक्रिया की तो आपका दसवीं के परसेंट और आईटीआई के परसेंट के हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा। जितने अच्छे मार्क्स होंगे आपके दसवीं में और आईटीआई में, उतने ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपके सिलेक्शन होने के इसमें। ठीक है, तो यहाँ पर एग्ज़ाम आपका कुछ नहीं होगा, केवल आपका परसेंट के आधार पर आपका यहाँ पर चयन किया जाएगा। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें आपके, अगर हम बात करें आवेदन की, तो आप 2 अप्रैल से 1 मई तक आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, ये तो मैंने पहले ही बता दिया आपको। अगर आपको कोई भी डाउट होता है, अगर आपको कोई भी डाउट होता है फॉर्म भरने में, तो आप ना इस नंबर पर फ़ोन लगा के पूछ सकते हैं, या कार्यालय में भी आप जाकर यहाँ पर पूछ सकते हैं, रायपुर में है। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, या अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपको वेबसाइट बता दिया हूँ मैं, उसी वेबसाइट पर आप जाके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहाँ आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा और वहाँ से आप आवेदन भी कर पाएंगे। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल वाला आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।